कोरोना महामारी की दूसरी लहर पर काबू पाने के लिए सरकार का पूरा जोर, टेस्ट, ट्रीट और वैक्सीन पर है राजि सरकार की इस रणीत के चलते प्रदेश में पिछले दस दिनों में कोरोना संक्र मलके 54,000 से ज्यादा मामले कम हुए हैं राश्ट्री इस्तर पर विशेशग्यों ने आशंका जताई थी कि यूपी में 5 से 10 मई के बीच रोजाना 1 लाख कोरोना केस आएंगे लेकिन ट्रेस, टेस्ट, ट्रीट और वैक्सिनेशन की नीती से एक्टिव केसों की संख्या में लगातार गिरावटा रही है योगी सरकार ने कोरोना प्रबंधन की विश्व स्वास्त संगठन ने भी तारीफ की है विपक्ष के नेताओं के हमलों के बीच सीम योगी अदितनाथ कोरोना महामारी से निपठने के लिए 18 से 20 घंटे रोजाना काम में जुटे रहे दिल्ली और महरास्ट में लॉकडाउन से लाखों लोगों ने ट्रेनों बसों और हवाई जहाज से पलाइन किया जिसमें यूपी में भी संक्रमर भढ़ा लेकिन प्रदेश सरकार ने 66,000 निगरानी समतियों और रैपिड रिस्पॉंस टीम के माध्यम से ग्रामीर शेत्रों में अभियान छेड़ रखा है और घर घर लोगों के स्वास्त की जानकारी ले रही है डबलू एचो ने भी योगी सरकार के कोविट प्रबंधन की तारीफ की है कि किस तरह योगी सरकार ने बिना पूर्ण लॉकडाउन के कोरोना पर नियंत्रण किया है